निगरानी जांच एक हज़ार तीन सौ इक्यानवे शिक्षकों का फोल्डर देने का अल्टीमेटम, प्राथमिक दर्ज किए गए अड़तीस शिक्षकों के संबंध में मांगी रिपोर्ट, बीओ को दी गई जिम्मेवारी। जिला शिक्षा विभाग ने प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के माध्यम से सभी संबंधित नियोजन इकाई के सचिवों को पत्र भेजकर दिए निर्देश। निर्धारित समय सीमा तक फोल्डर उपलब्ध नहीं कराने वाले नियोजन इकाई के सचिव पर दर्ज होगी प्राथमिकी। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट हम आपको देने जा रहे हैं, जो एक खबर गोपालगंज से छप के आ रही है, फर्जी फोल्डर लेकर, यानी कि फर्जी शिक्षक बहाली को लेकर, क्योंकि गोपालगंज में एक हज़ार तीन सौ इक्यानवे ऐसे शिक्षक हैं जो अभी तक फोल्डर जमा नहीं किए हैं। अगर जमा नहीं किए हैं तो मान लीजिए कि इतनी सीट खाली जाएगी, इनको स्कूल से निकाला जाएगा, इनसे वसूली भी की जाएगी, क्योंकि अब तक सरकार ने इन्हें पाँच से छः बार फोल्डर जमा करने का आदेश दिया था, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी, पर अभी तक ये लोग जमा नहीं किए हैं। नहीं किए हैं तो समझिए पूरी तरह से फर्जी हैं और इस सीट को अगले बहाली में जोड़ने का अनुरोध किया जाए। जिले में शिक्षक नियोजन के मामले में पूर्व में किए गए फर्जीवाड़े की निगरानी जांच को लेकर शिकंजा कसना तेज कर दिया गया है। जिला शिक्षा विभाग के स्थापना डीपीओ जामादुल ने निगरानी जांच के कुल एक हज़ार तीन सौ इक्यानवे शिक्षकों का फोल्डर जमा करने का अल्टीमेटम संबंधित नियोजन इकाई के सचिवों को दिया है। इस संबंध में जिले के सभी बीओ को पत्र लिखकर उनके माध्यम नियोजन इकाई के सचिवों को कड़े निर्देश दिए गए हैं। पत्र में कहा गया है कि निगरानी जांच के लिए उक्त शिक्षकों का फोल्डर तीन दिसंबर यानी कि दो हज़ार बाईस तक ही जमा करने के निर्देश दिए गए थे, लेकिन काफ़ी संख्या में फोल्डर अप्राप्त है, जिससे यह प्रतीत होता है कि जानबूझकर निगरानी जांच कार्य में सहयोग नहीं किया जा रहा है, जिससे प्राथमिकी दर्ज करने की बाध्यता हो रही है। विभाग के अपर मुख्य सचिव के निर्देशानुसार सभी संबंधित नियोजन इकाई को एक अंतिम मौका देते हुए पुनः संपूर्ण फोल्डर जमा करने का निर्देश दिया जाता है। स्थापना डीपीओ ने बताया कि निगरानी विभाग द्वारा एक हज़ार तीन सौ इक्यानवे फोल्डरों की मांग की गई है, जो उन्हें प्राप्त नहीं है। ये फोल्डर वैसे हैं जिसमें मेधा सूची या आवेदन पत्र की प्रति संलग्न नहीं थी, इसलिए यह फोल्डर को स्वीकार नहीं किया जा रहा है। इन फोल्डरों को पुनः प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों से मांग की गई है। ये सभी संबंधित नियोजन इकाई के पंचायत नियोजन इकाई के सचिव, सह पंचायत सचिव या प्रखंड नियोजन इकाई के सचिव द्वारा बीओ को उपलब्ध कराया जाना है। अगर यह फोल्डर वे तय समय तक उपलब्ध या जमा नहीं कराते हैं तो उनके खिलाफ सुसंगत धाराओं के तहत प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। शिक्षा विभाग द्वारा उक्त आदेश के पत्र का तामीला भी कराया जा रहा है। मूल विद्यालयों में योगदान करने के लिए कर्मी किए गए विरमित। सिवान कार्यहित में कर्मियों को पूर्व में की गई प्रतिनियुक्तियों की तत्काल प्रभाव से समाप्त करते हुए कर्मियों को मूल विद्यालयों में योगदान करने के लिए विरमित कर दिया गया है। डीओ मिथिलेश कुमार ने बताया कि शिक्षिका शंभी को मध्य विद्यालय औरम मुकंद, सरफराज अहमद को उत्क्रमित मध्य विद्यालय मुफ्ताबाद गुरैकोठी, रिंकी कुमारी को उत्क्रमित मध्य विद्यालय पिठौरी सिवान व विनोद कुमार सिंह को मध्य विद्यालय टारी रघुनाथपुर में योगदान करने के लिए विरमित कर दिया गया है। यहाँ देख सकते हैं प्राथमिकी दर्ज किए गए अड़तीस शिक्षकों को संबंध में मांगी रिपोर्ट। नियोजन में धांधली का मामला उजागर होने पर निगरानी विभाग द्वारा जिले के अड़तीस शिक्षकों पर पूर्व में प्राथमिकी दर्ज की गई थी। इनकी सेवा मुक्ति या सेवा बाध्यता के संबंध में वर्तमान स्थिति का आंकड़ा विभाग के पास नहीं है। इन पर भी नियोजन इकाई द्वारा विधि सम्मत कार्रवाई की जानी है। इस संबंध में जिला शिक्षा विभाग की स्थापना डीपीओ जामदुल ने सभी बीओ को पत्र लिखा है, जिसमें निगरानी विभाग द्वारा प्राथमिकी दर्ज से संबंधित शिक्षकों की अधंत सेवा स्थिति से संबंधित रिपोर्ट उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। इसके अलावा एमनेस्टी पीरियड में त्यागपत्र देने वाले शिक्षकों की सूची भी मांगी गई है। वहीं अगर किसी प्रखंड में ऐसे शिक्षक नहीं हैं तो इस आस का प्रमाण पत्र व शून्य रिपोर्ट देने के निर्देश दिए गए हैं। बीओ को दी गई है सारी जिम्मेवारी। स्थापना डीपीओ ने सभी बीओ को जिम्मेवारी सौंपते हुए निर्देश दिया है कि फोल्डर से संबंधित नियोजन इकाई के सचिव को पत्र का तामिला कराएं। साथ ही एक सप्ताह के अंदर संबंधित शिक्षक का सत्यापित मेधा सूची, आवेदन पत्र सहित नियोजन के समय समर्पित सभी प्रमाण पत्र उपलब्ध कराएं, अन्यथा निगरानी जांच में सहयोग नहीं करने के कारण इनके ऊपर प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। दो सेट में फोल्ड फोल्डर समेकित सूची 15 दिसंबर तक स्थापना शाखा में समर्पित करें। तो छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।